नमस्कार, crime Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दीपक सिंह। दरअसल हरियाणा का सोनीपत जिला, सोनीपत जिला में है रोहतक एक इलाका है जहां पे एक खबर सामने आई है जहां पे एक बीवी ने अपने पति के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है, जहां पे उसने ये कहा है कि पति ने पानी में जहर मिला के उसे मारने की कोशिश की है। मारने की कोशिश के बाद जब अस्पताल में भर्ती है, अस्पताल में जो भर्ती करवाया गया है वो करवाया है लड़की के मायके वालों ने। मायके वालों का ये बयान था कि जो ससुराल वाले हैं और ख़ासकर जो पति है वो पत्नी पे जुल्म ढाता है, उनकी बेटी पे जुल्म ढाता है, तो कहीं ना कहीं उस पर कानूनन कार्रवाई हो। लेकिन ये जहर देने की बात सामने क्यों आ रही है और जहर क्यों दिया गया है, तो इसके पीछे की जो कहानी है वो बहुत ही दुखदाई है। दरअसल जो संजय हैं जिस पे इल्ज़ाम है वो काम करते हैं दिल्ली पुलिस में, दिल्ली पुलिस के नांगलोई पुलिस स्टेशन में उन कार्यरत हैं। दो आ, उनकी जो बीवी का जो बयान है उसमें उन्होंने ये कहा है कि 2013 में उनकी शादी हुई थी। 2013 की शादी के बाद घर पे दो दो संतान आते हैं, दोनों ही बेटियां। बेटियों के आने के बाद कहीं ना कहीं जो उनके पति हैं, जो उनके ससुराल वाले हैं, वो गुस्से में थे कि घर पे एक साथ दो दो बेटियों के आ जाने से खर्च बढ़ेगा, जो भविष्य में जो भी खर्च या दहेज या शादी के वक्त भी उन्हीं का खर्च बढ़ेगा। तो चाह रहे थे कि किसी न किसी तरीके से जो तीसरी संतान हो वो हो सिर्फ लड़का। लेकिन और यहाँ तक कि दो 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 बेटियां घर पे आई तो उसके बाद उनके साथ मारपीट की जाती थी, उनके साथ उन्हें ये भी कहा जाता था कि अगर तीसरा संतान बच्चा लड़का ना हुआ तो उन्हें दे दिया जाएगा तलाक। घर पे रोज़ कलेश होता था, लेकिन किसी भी तरीके से उन्होंने अपने आप को संभाला। और हाल ही में जब उनकी जो तीसरी जब संतान आई जो थी, फिर तीसरी बेटी हुई, उसके बाद संजय का असली चेहरा सामने आया और उन्होंने उस तीसरी बेटी को भी किसी और को बेच दिया। दिल्ली के एक परिवार को उन्होंने बेचा। लेकिन उसके बाद उनको उन्होंने ये किया, जो संजय जो उनके पति थे उन्होंने उसको मारने की कोशिश की। मारने की कोशिश में उन्होंने जहर मिलाने की जहर मिलाया, मारपीट की उनके साथ और उसके बाद वो अस्पताल में भर्ती हो गई। तो वहीं जब रोहतक पुलिस के पास ये मामला पहुंचा तो आनन फानन में पुलिस तुरंत संजय तक पहुंची। संजय से बोला गया कि आप इस मामले में क्या कहना चाहते हैं, तो संजय ने कहा कि हाँ ये मामला गंभीर है, लेकिन ये कुछ गलतफहमी हो चुकी है। लड़कियां आने से खुशियां आती हैं, जो बच्चे आती हैं खुशी लेके आती हैं। वो अपनी बीवी से अपने जो पत, जो पति थे उनका कहना था कि जो लड़की के मायके वालों से बात भी करेंगे, आपस में बैठ के वो गलतफहमी दूर करेंगे। लेकिन ये जो बात कही जा रही है कि जो तीसरी बेटी के लिए या दोनों बेटी तीन तीन बेटी होने के बाद वो घर पे कलेश करते थे, मारपीट करते थे, ये सरासर गलत है। तो देखने वाली बात होगी कि जो या पति सही है या जो पत्नी कह रही है, जो पत्नी ने इल्ज़ाम लगाया अपने पति पे, कौन सच कह रहा है, ये पुलिस या जांच में जल्द सामने आएगा। ज़्यादा खबरों के लिए बने रहिए crime tak के साथ।